हेलो फ्रेंज वेल्कम बेक टो माई चैनल देखिए पिछले वीडियो में हमने ये चक्ट के दो पॉइंट बना ली थी उपर का और ये सामने का सवरी है ये पीछे का ठीक है अब हम इस तरफ का बनाएंगे एक पला और पीछे का पला हमारा बन गया दोसी तरफ का बनाना है हमें उसी तरह एक पॉइंट पीच में छोड़ना है पूरा और एक आधा छोड़ना है यहां पर मैंने अपने ये देखे शुरू करते हैं एक पूरा पॉइंट छोड़ा है मैंने एक आधा छोड़ा है इसके ओपर हमें अपना डिजाइन शुरू करना है तीन हमने जैन लेनी और चार में यहां भी में डेवल क्रोशी निकाल होई ठीक है यहां यहां डिजाइन इसी तरह बनेगा निट इस मैने चार निकाल लिए दो कि मुझे चैनली नहीं यहां पर जोड़ना है जो हमारा डिजाइन जैसे चला है शुरू से यह डिजाइन हमारा सेम ऐसी ही चलिए दो की चैन और आठ के ऊपर चारीश तरफ रखे चारीश तरफ यहां पर अपने एट डवल क्रोशे डालोंगे यहां पर आके दिखा दिन आपको डिजैन हम से में चला रहे हैं देखी फेंस यहां से शुरू करके डिजैन में अपना यहां तक लिया हूं यह इस कलर का में एक स्टेप ऐसे डालना है चार हाथ हमें इसी तरह घुमाने हैं सिर्फ हमने मोड़े की कटाई की है गले की कटाई अभी नहीं करेंगे यह पूरा में कलर बना के आपको चार हाथ निकाल के फिर यहीं पर आके कटाई करना बताओंगे यह हमारी कौर इसी तरह चलेगी ठीक है यह में कलर आपको दो स्टेप बनाके यहां प्यांकि फिर दिखाते हूं इस तरफ तो हमारे जैन शुरू से ऐसी चल रहा था यह अंदर मोले की तरफ है यह भी हमारा ऐसी चलेगा सीधा में इसके ऊपर चार के ऊपर जाके तो इस तरफ अंदर की तरफ रखे और तीन बाहर की तरफ जंजीरी के साथ हमारे पांच हो जाते ही जिचार डूल कोशी में डाल लिए अब सबसे पहले वाले में एक ऐसे डालेंगे हमारे यह मोड़े की तरफ से ऐसी सीधा जाएगा उपर ठीक है वापस इसको जंजीरी लेंगे तीन की दो अंदर की तरफ रखेंगे बीच में हम अपने 4 के ओपर चार डालेंगे दो थे घ्री चार ठीक हैँ हमारी इस तरफ डिजैन सेम चलेगा मोड़े की तरफ गले की तरफ हम अपनी कटाए करेंगे ठीक है जैसे हमने पहले चलाया था देखिए को और हमारी सीधी चलेगी ऐसी यह मैं डिजाइन आपको यहां तक पहुंच के फिर दिखाती हूं दो स्टेप में तो हमने काट डाली नहीं थी लास्ट मैंने चार के उपर चार डाल दिए जिरी के उपर एक बनेगा अब तीन की जिरी लेके वापस डिजैन वापस लेकिया हूंगी कलर चेंज करेंगे अपना ठीक है देखिए यह मेरा देखिए पूरा हो गया है एक चैनले क में कट कर दोंगे अब हमारा अंदर मोड़े की तरफ कलर लगे ना दूसरा सेकिन कलर देखिए जहां पर कट करूंगे वहीं पर लगा लूंगे में इस तरफ से मोड़े की तरफ से हम सेम इसी तरह को और ऊपर लेके जाएंगे जब तक हमारा मोड़ा कंप्लीट नहीं होता तिन की चैन बनाके शार की उपर एसी मुझे चार रखने है ठीक है सामने आगे दिखाते हूं गले के पास काट डालेंगे यह कोर हमारी ऐसी रहेगी यहां पर आखे vivid होगे हमारी dall diff गले काट डॉलेंगे हैं देखे फेंस गले की तरफ आगी हमें अब मुझे एक चैन लेगी है आगे हम दो चैन लेते थे एक चैन लेके यहां पर जोड़ना है एक एक हमारी चैन कम हो जाएगी फिर एक चैन लोंगे यहां पर हम अपने चार डालते थे अब मैं अपने यहां पर दो ही डालूंगे एक और यह दो ठीक है अब इसके उपर हम अपना लाश्ट वारा डालते थे इसके पास में डाल लेंगे तीसरा जो हम चैनले की मुढ़ना है हमें टोटल मैंने तीन डाल लिए एक दो तीन की चैनलोंगी मैं अब मैं एक तीन की चैनल के बाद ऐसे बीच में आके मुझे एक डवल क्रोशय लेने के बाद मेरे पासी दो हो गए हैं अब मैं एक चैनले के सीधा अंदर जाऊंगे यह मारी चैनल कट जाए गी और यह हमारे दो कट गए तीन में इस डिजैन के अंदर जाऊंगे यह एक विनिट पीछ उल्टी तरफ हैं डिजाइन के अंदर नहीं यहां से को आठ को एक एक करके ही बनाएंगे आगे का डिजैन सेम रहेगा बस यहां पर मैंने देखिए इस तरफ से दो येलो किये हैं एक लास्ट मिडाला तीन हो गई टोटल एक एक मैंने चैन कम कर दी वापस मैंने सिर्फ दो ही निकाल गए हैं उसके बाद मैंने ये वाले डिजैन की दिखाते हैं ठीक है देखिए फेंस उड़ोटी तरह से डिजैन कंप्लीट करके लिए हूं अब मैं यहां पर जाओंगे यह तो हमारी कौर इसी तरह बन रही है सैड में जो हमारे अंदर मुड़े की गोलाई है उस तरफ चार बनाते हैं और एक ऐसी लिया आते हैं अब ऐसे घुमागे लाओंगे मैं हाथ को यह इसी तरह बनाओँगे 3 की चैन लेके मूडते है हूं चार के उपर ऐसे चार ही रहते हैं यह मेरी मोड़े की अंदर की तरफ बर नहीं है गोलाई यह सीधी लाइन अभी डिजैन मैं यहां पर लेके आओंगे आपको इस तरफ मारे गले कि टाई चल रही है ठीक है तो यह प्रेंस मैं अपना डिजैन कंपलीटि करके इस तरफ लियाए हूँ जहां पर मैं अपनी कटाई डाल रही हो गोले कि इसके उपर मैंने चार इस तरफ करके बीच में आठ अपने निकाल लिए डेवल क्रोशिय अब देखे एक में यहां पर निकाल लूंगे यह चार है एक निकाल के मुझे यहीं से वापस हो जाना है यह हम छोड़ेंगे हमारी का लेकी कटाई बन जाएगी अब slip stitch से मैं उपर जाओंगे एक यह दो तीन यहाँ पर मैं चोथे में आ जाओंगे अंदर दो चैन लेके अब मैं यहाँ पर अब मैं पर ओपने बीच में आगए चारीस तरफ बना लिए यह मेरी एक जनजीरी हैं और तीन मेरे डवल कोशे बनेगे अंदर ठीक है यह मैं टोटर अपने चार बना लूँगे यह उपर बना देते हूँ जनजीरी के अलग मैंने चार बनाए हैं अब दो की चैनल लेकिए सीधा में ये डिजैन बनेगा हमारा उपर वाला सामने जो बनता है ये वाला बना होंगे ठीक है देखिए हमारे गले की कटाई इस तरह से इस तरह की बनी है यहां से हमने शुरू किया कटाई डालना ठीक है ये दोबारा घूंके मैं आपको यहीं प नहीं हूं गले की कटाई की तरफ दो मैं जंजिली लोंगी जोड़के अब ये जो मैं पिछली बार चार पांच डालके ली थी अब इसके उपर मुझे ऐसे चार डालने ने हैं दो अंदर की तरफ रखके दो ये तीन और ये चार और लास्ट में एक यहां पर डालोंगी इसके पास में ही उसके अलग अब मैं तीन की चैनल लोंगी मुड़ जाओंगी ये हमारी कौर इसी तरह बनेगी अब हमारा कोई कम नहीं होगा लास्ट में ये हमारे इसी तरह कोर रहीगी जैसे हम साइड में बना रही है अब हमने जितने कम करने के कर लिए ठीक है ये डिजैन उसी तरह चलेगा कम्प्लीट करकर के दिखाते हैं आपको ये डिजैन भी में जैखिए हमने बस कटाई डाल ली अपनी अब उपर हम ऐसा ही अब यहां पर बनेगा मैं आपको यह बढ़ा के फिर दिखा थिए अब हम कोई काट में डालेंगे इसी तरह चार के उपर चार बनाएंगे एक लास्ट में बनाएंगे वापस तीन की चैन लेके मुड जाएंगे बस यह हमारे दो पूरे रहेंगे उस साइड में हमारे को कट गई है दो एक यहाँ पर کट गया जब मॉड़े की कट ही हमने डाली थी एक यहां पर कट लिया मैंने इस पर लेगě परद लेग ँड में के लिए उसके बाद पवरेंगे शुरू मे यहाँ से कट डानने कही थी एसे ऊपतक ड़ गए मैं अब नोटा पूरा हो गया है अब देखिया ऐसे उलटाऊंगे में यह पीछी का साइड है कि यहां से चाहिए तो आप सुने के साथ सिर लीजिए चाहिए आप क्रोशे के साथ सिर लीजिए यह कोर के साथ हमारी कॉर मिलेगी और ऐसे यह डिजैन के साथ डिजैन मिल जाएगा और यहां पर यह हाफ डिजैन में लाएंगे बस यहां तक चार तक ही ठीक है ऐसे पकड़ लेंगे घुमा के हमने दोनों उल्टे कर लिये हैं आप चाहिए सुनिसे बिसल सकते हैं इसको या फिर इसी तरह कुरोशी से सिल लिजी सुनि में धागा डालके सिल लिजी अंतर हमारे दोने सीधे हैं ऐसी पकड़ है मने एक तरफ से एक तरफ की हिस्ते को अंदर ले लिया उपर सी दॉनों को एक सार पकड़के ऐसे एक स्टेप करता यहां से उठाएंगे और मिच्छली पितरस से दुनों को गठा करके यह निकाल देंगे हो ऑस दूनों के अंदर स सीम हम दूसर मोड़ा भी असी से लेंगे यहां तक ठीक है डिजैन के साथ डिजैन गला लेते हैं यह मैं यहां तक आपको सिल के दिखाते हैं ठीक है कि मैंने लाश्ट तक इसको से लिया है चैनले के कट कर देंगे एक तर्फ का देखिए मारा शॉल्डर सिल हो गया सीना करके निखा देखिए आपको अब दूसी तर्फ का यह मारा यहां पर सिल हो जाएगा उल्टा करके इस तरफ यहां पर ठीक है इन दोनों को इसे ऐसा उल्टा ऐसे पकड़ना है यहां तक सिल देना है उसी तरह क्रोशी से सिल लिजी दो स्टेप के साथ दो स्टेप से लोगा डिजैन के साथ और यह वाला आता यहां प्र जाय जाएगी कोर जो हमारे गले की कौर है ठीक है यह भी इसल की दिखाती है आपको दुछी फिर इस हमारे दोनों मोड़े से से लोग ने उपर से य है मारी गले की कटाई आई हैं ठीक है दीके शोल्डर में तो हम ऐसी हाथ को मालें ए और सामने हम अलग से डिजैन वारी लेस्ट में तैयर करके साथ की साथ इत्यार करेंगे देखिए शॉल्डर में एक तर्व से शुरू कर लिजी अब ये दो और ये तीन एक हमने चैन ले लिए ती टोटल हमारे चार है थोड़ी दूर आगे आएंगे ऐसे इसको ऐसे जोड़ देंगे दो की चैन लेकिए वहीं पर बनाएंगे दो एक चैन है दो तीन चार बना लेते हैं ऐसे थोड़ दूर आगे जाके इसे जोड़ के छोड़ देंगे दो की चैन लेकिए दोवारा त्यार करेंगे इसी तरह गोल दोनों शॉल्डर में ऐसे हमाऊंगे में हाथ और जो सामने गले पर डिजैन बनाएंगे वह हम अलग से बना आके वापिस मैं यहां पर ले आई हूँ जहां से मैंने शुरू किया था वहीं पर इसको ऐसे स्लिप्स्टिश से बंद कर देंगे ठीक है मैं इसको कट कर दोओंगे और थागा हम अपना अंदर चुपा देंगे और सेम मैं दूसरे मोर्डे में भी ऐसे करूंगे शॉल्ड करके यहां तक आज जाएंगे ठीक है अगर आप चुड़ाई कम रखना चाहते हैं तो सेम इसी तरह जो हमने यहां पर हाथ खुमाया है ऐसे सामने घुमाली जी अगर हम इसकी चुड़ाई थोड़ी बढ़ाएंगे अलग डिजैन डालेंगे तो मैं आपको नेक्स वीडिय होंगे ठीक है तक की लिए बबाई टेक कियर